हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ऑपरेटर्स के बारे में, जानेंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑपरेटर्स क्या होते हैं, ठीक है, यूनरी ऑपरेटर क्या होता है, बाइनरी ऑपरेटर्स क्या होता है और आपके Bitwise ऑपरेटर और लॉजिकल ऑपरेटर क्या होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे ऑपरेटर्स की। तो ऑपरेटर में सबसे पहला जो ऑपरेटर आता है वो आता है यूनरी ऑपरेटर। यूनरी ऑपरेटर मतलब क्या? यूनरी ऑपरेटर मतलब कि इसको जो ऑपरेंड की जरूरत पड़ती है वो एक ही ऑपरेंड की जरूरत पड़ती है। मैंने कहने का मतलब देखिए कि आपने देखा होगा अलग अलग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, अगर मैं इस तरह से लिखता हूँ ए प्लस प्लस, ठीक है, या फिर ए माइनस माइनस, ठीक है, इस तरह से मैं लिखता हूँ, ठीक है, ए माइनस माइनस, या फिर मैं लिखता हूँ इस तरीके से, ये भी छोड़िए, माइनस फाइव मैंने ये लिखा, या फिर माइनस ए मैंने ये लिखा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर वैल्यू को निगेट कर रहा हूँ, मतलब निगेटिव बना रहा हूँ, ठीक है। या तो जब मैं, अगर मैं ए प्लस प्लस लिखता हूँ, जो कि अलग दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का सिंटेक्स है, ए प्लस प्लस लिखा, इसका मतलब क्या कर रहा हूँ मैं, इसको इंक्रीमेंट कर रहा हूँ एक से, ठीक है। तो ये आपके यूनरी ऑपरेटर आते हैं। यूनरी ऑपरेटर मतलब जिसमें सिर्फ एक वेरिएबल आप लेंगे, ठीक है, एक ऑपरेटर आप लेंगे, यहाँ पर आप ऑपरेशन लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कुछ आपको एग्जांपल देखिए, जैसे निगेशन, निगेशन क्या करेगा, निगेटिव कर देगा वैल्यू को, आगे से निगेटिव, जैसे फाइव लिया, ठीक है, या फिर मैंने लिया वेरिएबल लिया एक्स, इसके आगे मैंने माइनस लगा दिया, तो ये माइनस का एक्स हो गया, मतलब इसने क्या कर दिया, इसको निगेट कर दिया। लॉजिकल निगेशन मतलब क्या होता है कि यहाँ पर उल्टा कर देना, जैसे कि कोई वैल्यू थी वो ट्रू दे रही थी, अगर उसके आगे मैंने ये लगा दिया, कोई वैल्यू थी जो ट्रू दे रही थी उसके आगे मैंने ये लगा दिया ये वाला ऑपरेशन, तो ये क्या करेगा, इसको किस में कन्वर्ट कर देगा, फॉल्स में आपका कन्वर्ट कर देगा, ठीक है, फॉल्स में कन्वर्ट कर देगा, मतलब इसको उल्टा कर देगा। अगर ये फॉल्स के आगे लग जाए तो ये ट्रू कर देगा, निगेट कर देगा, अपोजिट कर देगा, ठीक है। डी रेफरेंस देखिए, अभी आप हमने पहले बात की थी रेफरेंस की। रेफरेंस मतलब होता है एक एड्रेस को लेना, रेफरेंस करना, ठीक है, कि मेरे पास एक एड्रेस है उसको मैं रेफरेंस कर रहा हूँ, वहां से मैं वैल्यू उठा रहा हूँ, ठीक है, वो रेफरेंस करना होता है होता है, ठीक है। उसको डिफरेंस, डिफरेंस मतलब करना, क्या करना कि मान लीजिए कोई वेरिएबल है मेरे पास एक्स, यहाँ पर कोई एड्रेस है जहाँ जिसने इस एड्रेस, जिसने एक्स ने क्या कर रखा है, इस एड्रेस को अपने पास रख रखा है। तो अगर मुझे ये जानना है कि ये जो एड्रेस है इसमें क्या वैल्यू है, मान लीजिए पांच वैल्यू है, ये वैल्यू मुझे पता करनी है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर इसको डी रेफरेंस करूंगा, जहां पर मैं एस्ट्रिक का यूज करूंगा। तो ये भी आपका एक यूनरी ऑपरेटर होता है जो कि ये बताता है कि मैं इस एड्रेस पे, ये जो एड्रेस आपने दिया है एक्स के अंदर क्या होगा, एड्रेस होगा इसका पांच का, पांच का एड्रेस मान लीजिए सौ है, तो क्या करेगा, एक्स सौ को स्टोर करके रखेगा अपने पास, सौ एक्स के पास वैल्यू होगी, वैल्यू कितनी होगी, सौ होगी। अब मैं जब आगे से एस्ट्रिक लगा दूंगा, इसका मतलब ये है कि मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि ये जो एड्रेस है सौ, इस पे क्या वैल्यू है, ये बता रहा है डी रेफरेंस, ठीक है। इसी तरह से रेफरेंस होता है, एड्रेस होता है, मतलब जब हम एम परसेंट साइन का यूज करते हैं तो ये क्या करता है, एड्रेस ले लेता है। अगर मान लीजिए ये पाँच है, पाँच कोई वेरिएबल है, पाँच जहां पर वैल्यू है, ये ए का वेरिएबल है, ए इज इक्वल टू पाँच है। अब मुझे ए को रेफरेंस करवाना है किसी और वेरिएबल में, तो यहाँ पर एन परसेंट ए करके यूज कर सकता हूँ। इसका मतलब क्या है कि ए जहां पर स्टोर है वहां का एड्रेस एक्स में सेव कर दो, जो कि इसने किया, सौ को यहाँ पर स्टोर करके रख दिया, तो यहाँ पर क्या करना मैंने रेफरेंस कर दिया। तो ये भी आपके क्या होते हैं, यूनरी ऑपरेटर के अंदर आते हैं, ठीक है।
अब देखिए आप क्या आ जाते हैं बाइनरी ऑपरेटर्स। अब देखिए बाइनरी ऑपरेटर्स क्या होते हैं। अब बाइनरी ऑपरेटर वो ऑपरेटर होते हैं जो कि दो ऑपरेंड के बीच में लगते हैं। जैसे कि मान लीजिए मुझे ए और बी को प्लस करवाना है, तो इनके बीच में मैं क्या लगाऊंगा, यहाँ पर प्लस ऑपरेटर को लगाऊंगा। तो ये क्या है, बाइनरी ऑपरेटर, क्योंकि इसमें दो ऑपरेंड की मुझे जरूरत पड़ रही है। तो ये होगा बाइनरी ऑपरेटर, जैसे प्लस, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई, डिवाइड और रिमाइंडर। यहाँ पर आपका पावर नहीं होता है, ठीक है, पावर सिंबल नहीं होता जो कि औरों में होता है। इस तरीके से पावर सिंबल, जैसे टू की पावर थ्री आपने इस तरह से लिख दिया, ये यहाँ पर नहीं होता है। यहाँ पर आपको एक फंक्शन कॉल कराना पड़ता है, ठीक है, पी ओ डब्ल्यू नेम से, जो कि आपका पावर के लिए होता है, पावर को स्पेसिफाई करता है, जो कि पावर आपको डिफाइन करेगा, ठीक है। अब इसके रूल क्या होते हैं, इसके वही रूल होते हैं जो कि बॉडमास के रूल होते हैं, ठीक है। बॉडमास का मतलब B O D M A S, मतलब पहले सबसे पहले ब्रैकेट, यहाँ पर पैरेंथेसिस लिखा हुआ है, आप ब्रैकेट ही समझ सकते हैं, of divide multiply addition subtract, ठीक है, इस तरह से ही चलेगा। यहाँ पर मैंने स्पेसिफाई कर रखा है, जैसे कि पैरेंथेसिस सबसे पहले ओपन होगा, ठीक है, उसके बाद एक्सपोनेंशियल मतलब पावर वाले हो गए, ठीक है, फिर आपका मल्टीप्लाई डिवाइड। देखिए मल्टीप्लिकेशन डिवीजन कैसे होगा, अगर मैंने इस तरह से लिखा, मान लीजिए मैंने ये लिखा two multiply by three divided by four, तो इसमें कैसे होगा, तो देखिए लेफ्ट टू राइट हमेशा मूव करेगा, लेफ्ट इधर साइड है, राइट इधर साइड है, मतलब यहाँ से इधर को मूव करेगा। तो सबसे पहले टू मल्टीप्लाई थ्री दिखा, तो यहाँ पर ये सेम प्रेसिडेंस क्या है, मतलब सेम इनकी इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंस सेम है, तो ये क्या करेगा, सबसे पहले किसको सॉल्व करेगा, इसको मल्टीप्लाई को सॉल्व करेगा, क्योंकि लेफ्ट में सबसे पहले मल्टीप्लाई दिखा, सिक्स करेगा, फिर सिक्स से फोर को डिवाइड करेगा। अगर ऐसा केस नहीं होता, कुछ और केस आ जाता, जिस तरह से मान लीजिए two plus three multiply six इस तरह से आ जाता, तो यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंस किसकी है, इंपॉर्टेंस है मल्टीप्लाई की, तो सबसे पहले मल्टीप्लाई करेगा, सिक्स थ्री या एटीन करेगा, प्लस टू करेगा, तब जाके ट्वेंटी आपका आंसर देगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंस पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे इंपॉर्टेंस किसकी है, पैरेंथेसिस की है, तो सबसे पहले पैरेंथेसिस सॉल्व होगा। अगर मैं इस तरह से लिख दूं टू डिवाइडेड बाई फोर, ठीक है, सिक्स मल्टीप्लाई थ्री, तो यहाँ पर सबसे पहले ये सॉल्व होगा, क्योंकि यहाँ पर पैरेंथेसिस की इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा है, तो इसको ही सॉल्व करेगा, एटीन इसका आंसर देगा, ठीक है। फिर एटीन मल्टीप्लाई बाई फोर होगा, ठीक है, डिवाइडेड बाई टू होगा, तो यहाँ पर देखिए अब ये सेम इंपॉर्टेंस के आगे, ठीक है, सेम इंपॉर्टेंस के आगे, तो इंपॉर्टेंस में क्या होगा, सबसे पहले लेफ्ट टू राइट चलेगा, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले इसको डिवाइड मिल रहा है, तो ये तो सबसे पहले डिवाइड करेगा, फिर जाके इसको मल्टीप्लाई करेगा। एक मिनट वेट कीजिएगा, सॉरी फॉर दैट, एक इंपॉर्टेंट कॉल आ गया था, ठीक है। तो हम लोग कहाँ पर थे, हाँ मैं आपसे क्या कह रहा था कि यहाँ पर जो इंपॉर्टेंस होगी उसके हिसाब से होगा, जो प्रेसिडेंस होगी उसके हिसाब से सॉल्व होगा, ठीक है। तो प्रेसिडेंट कैसे होगी, जैसे बॉडमास चलता है, जैसे आप बॉडमास मैथमेटिक्स में बॉडमास लगा रहे हैं, उसी तरह से आपको इसमें भी लगाना है, ठीक है। लेकिन यहाँ लेफ्ट टू राइट आप लोग बढ़ेंगे, ठीक है, हो गया। तो ये आपके बाइनरी ऑपरेटर्स थे, ठीक है। अब आते हैं आपके Bitwise ऑपरेटर्स। देखिए Bitwise ऑपरेटर क्या होते हैं, जो स्पेसिफिक एक एक बिट में लगते हैं, ठीक है, उन्हें हम कहते हैं Bitwise ऑपरेटर्स, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास एक डाटा है, मैंने लिखा one zero one zero one zero one one, ये मेरे पास डाटा है। दूसरा डाटा है मेरे पास one one zero one zero one one zero, ये मेरे पास डाटा है।
ठीक है, तो मैं Bitwise AND इसमें लगाना चाहता हूँ और इसमें एंड में एक एम परसेंट होता है, ठीक है। तो ये क्या कहता है, perform a bitwise and operator on each pair of corresponding bit, मतलब ये जो होगा इसी के साथ आपका आउटपुट देगा, ये वाला इसके साथ करेगा, ये वाला इसके साथ, ये वाला इसके साथ, जो इसके नीचे होंगे उसी के साथ करेगा, ऐसा नहीं इधर वाला इधर वाले के साथ करा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। और क्या कर रहा है, return one if both bits are one, ठीक है। ये क्या करता है, ये तभी वन देगा जब दोनों ही बिट वन होंगी, ठीक है। जैसे कि हमारे केस में देखिए, कलर चेंज कर लेते हैं पेन, पेन का, देखिए ये वन था, ये जीरो है, दोनों ही अलग अलग हैं, मतलब एक वन है एक जीरो है, तो यहाँ पर जीरो आएगा आउटपुट। ये वन है, ये भी वन है, सेम सेम है, वन वन है, ठीक है, वन वन है, दोनों वन वन पे ही वन आएगा, तो यहाँ पर वन आ जाएगा। ये जीरो है, ये वन है, तो यहाँ पर जीरो आएगा। ये वन है, ये जीरो है, ये आपका सॉरी जीरो आएगा, ये ठीक है जीरो आएगा। ये जीरो है, वन है, ये जीरो आएगा, ये जीरो वन है, ये जीरो आएगा, ये जीरो वन है, ये जीरो आएगा, और ये जीरो वन वन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आउटपुट क्या है, one zero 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 one zero, ठीक है। तो Bitwise AND क्या कहता है कि जब वन और वन आएगा तभी मैं आपका वन दूंगा, बाकी टाइम में क्या करूंगा, अदरवाइज रिटर्न कर दूंगा मैं वैल्यू जीरो, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई। अब आएगा Bitwise ऑपरेटर और आ गया, ठीक है। और क्या करेगा, और ये कहता है कि अगर एक भी वन हो जाता है, एटलीस्ट एक भी वन हो जाता है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर आउटपुट को वन दे दूंगा। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर हमने लिया one zero one zero one one zero one zero zero, ठीक है। और यहाँ एग्जाम्पल ले लिया one zero zero one zero zero one one zero one, ठीक है। तो ये क्या करेगा, देखिए जीरो वन, एक वन आ गया तो वन, जीरो जीरो एक भी वन नहीं आया तो यहाँ पर जीरो आ जाएगा, जीरो वन यहाँ पर one zero one one zero one one one, यहाँ पर वन वन वन, देखिए वन वन के केस में भी वन देगा, ठीक है। जरूरी नहीं एक ही, एटलीस्ट वन बोला है, मतलब दोनों भी वन हो सकते हैं, zero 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 one one one, ठीक है। कहने का मतलब समझ गए कि अगर एक भी वन होगा, एक भी वन होगा तो ये क्या करेगा, यहाँ पर आपका वन आउटपुट दे देगा, ठीक हो गया। अब आ जाता है आपका XOR ऑपरेटर। XOR ऑपरेटर क्या करता है, देखिए return one if bits are different, ठीक है। अगर दोनों ही बिट डिफरेंट है, एक वन है एक जीरो है तब भी वन दे देगा, एक वन है एक जीरो है तब भी वन दे देगा। कहने का मतलब देखिए one zero one zero one one zero one zero, ठीक है। ये मैंने लिया, दूसरी मैंने वैल्यू क्या ले ली, यहाँ पर ले लिया जीरो, यहाँ ले लिया मैंने जीरो, यहाँ मैंने लिया वन, यहाँ मैंने लिया जीरो, यहाँ मैंने लिया वन जीरो वन जीरो और यहाँ पर जीरो। अब देखिए ये आउटपुट कैसे देगा, ये जीरो जीरो है, यहाँ दोनों ही डिफरेंट है, दोनों ही सॉरी डिफरेंट है कह रहा हूँ, सेम है, दोनों ही सेम है, तो यहाँ पर जीरो आएगा।
ठीक है, डिफरेंट होने पे ये वन अलग है, ये अलग है तो यहाँ पर वन आ जाएगा, ये भी अलग है, ये अलग है, ये वन आ जाएगा, जीरो वन अलग है, जीरो वन वन सेम है, सेम है, जीरो आ जाएगा, जीरो पे जीरो जीरो सेम है तो जीरो, वन वन सेम है तो जीरो, जीरो जीरो सेम है जीरो, जीरो वन सेम है तो यहाँ पर वन, अलग अलग अलग, मतलब ये देखिए डिफरेंस यहाँ पर है, कहाँ कहाँ पर डिफरेंस है और, और यहाँ पर यहाँ पर डिफरेंस है तो वहाँ पर वन आया है, यहाँ पर डिफरेंस है तो वन आया है, ठीक है। तो ये डिफरेंस में क्या करेगा, आपका वन देगा आउटपुट, बाकी जगह ये जीरो दे देगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका एक्स नॉर नेम से कुछ नहीं होता, एक्स नॉर आपने अगर डिजिटल लॉजिक पढ़ी है तो वहाँ पर एक्स नॉर होता है, इसको ऐसे भी लिखते हैं, ये एक्स नॉर और एक्स नॉर ऐसे भी लिखते हैं, ठीक है। तो एक्स नॉर आपका नहीं होता है इसमें, ठीक है, आपका सिर्फ और एंड और नॉर होगा यहाँ पर, ठीक हो गया। और एक नॉट, नॉट आपको जैसे सिंपली पता है, नॉट क्या करेगा, कन्वर्ट कर देगा, जैसे वन को जीरो में, जीरो को वन में कन्वर्ट कर देगा, ये इस कन्वर्जन इसको कर देता है, Bitwise नॉट। इसको मैं थोड़ा और अच्छे से एग्जाम्पल समझा दूँ। जैसे मान लीजिए मैंने डाटा रखा यहाँ पर one zero one zero one one zero इस तरीके से, तो ये क्या करेगा, कन्वर्ट कर देगा, जीरो को कर देगा वन में, वन को जीरो में, जीरो को वन को जीरो में, वन को यहाँ पर जीरो, यहाँ पर वन, यहाँ पर जीरो, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। अब लॉजिकल एंड ऑपरेशन क्या करता है, देखिए एंड क्या करेगा, एंड तभी आपका आउटपुट देगा जब दोनों ही कंडीशन ट्रू होंगी, ठीक है। अगर तीन कंडीशन दी तो तीनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, फोर कंडीशन दी तो फोर कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, ट्रुथ टेबल से समझ सकते हैं। मान लीजिए मेरे पास दो कंडीशन है, ठीक है, ये मैंने लिया इसको नेम टी वन, इसको नेम दिया मैंने टी टू, ये दोनों ही कंडीशन है आपकी, ठीक है, और जो कि अलग अलग आउटपुट देंगी। अब दो कंडीशन है तो पॉसिबल कॉम्बिनेशन कितने बनेंगे, चार बनेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर चार कॉम्बिनेशन बनाए, कैसे कैसे, या ये दोनों एक बार ट्रू दे सकते हैं, ये फॉल्स, ये फॉल्स, ये आपका फॉल्स, ये ट्रू, ये फॉल्स, ये ट्रू। कहने का मतलब क्या है कि पहली कंडीशन ट्रू होगी, इसको टी वन नहीं देते, इसको सी वन दे देते हैं नेम, कंडीशन वन कंडीशन, ये पहली ट्रू, दूसरी ट्रू, तो आउटपुट क्या देगा, ट्रू, ठीक है। जब दोनों ही कंडीशन ट्रू देंगी, एक दी ट्रू एक दी फॉल्स तो नहीं देगा, मतलब ये फॉल्स आउटपुट देगा। यहाँ पर भी फॉल्स आउटपुट देगा और यहाँ पर भी फॉल्स आउटपुट देगा। मतलब कहने का मतलब क्या है कि दोनों ही कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, ठीक है। जैसे कि आपके फादर आपसे कहते हैं कि आपको टेंथ में एट्टी परसेंट भी लाने हैं और मैथ में नाइन्टी नंबर भी लाने हैं, ठीक है। जो ओवरऑल परसेंट है वो एट्टी होनी चाहिए और मैथ में जो नंबर होनी चाहिए वो नाइन्टी होनी चाहिए। अगर आपके नाइन्टी वन नंबर आ गए और जो परसेंटेज आ गई वो एट्टी वन आ गई, तो तब आपको एक बाइक मिलेगी, वरना नहीं मिलेगी, ठीक है। अगर आपने एक भी कंडीशन गलत कर दी, मतलब आपके नाइन्टी से कम नंबर आ गए, एट्टी नाइन नंबर आ गए मैथ में, और दूसरी जगह बोर्ड में आपके एट्टी वन परसेंट आ गई, एक जगह कंडीशन फुलफिल हो गई लेकिन एक जगह कंडीशन फुलफिल नहीं हुई, तो यहाँ पर और एंड में ऐसे ही होता है। एंड कहने का मतलब क्या है कि दोनों ही कंडीशन आपकी ट्रू होनी चाहिए, मतलब दोनों ही कंडीशन आपकी फुलफिल होनी चाहिए, तभी वो लॉजिकल आउटपुट देगा। जैसे कि मैं ये देखना चाहता हूँ कि मैंने आपसे कहा कि ए जो है वो आपका क्या होना चाहिए, <clears throat> फाइव से बड़ा हो एंड एंड बी जो हो वो आपका सिक्स से बड़ा हो, ठीक है। मान लो ए, ए की वैल्यू कितनी हो गई, ए की वैल्यू है आपकी दस और बी की वैल्यू क्या है आपकी पचास, ठीक है। तो इस केस में, दोनों ही केस में ये भी कंडीशन ट्रू हो रही है, ये भी कंडीशन आपकी ट्रू हो रही है, तो यहाँ पर जो आउटपुट निकल के आएगा वो ट्रू निकल के आएगा। अब ये ट्रू आउटपुट के बेसिस पर हम कुछ भी परफॉर्म करवा सकते हैं, ठीक है, कुछ भी परफॉर्म करवा सकते हैं। मतलब जैसे मैंने चाहा कि अगर दोनों कंडीशन ट्रू होती है तो कोई वैल्यू प्रिंट कर दे तो वैल्यू प्रिंट करके दे देगा, वो हम देखेंगे कोड में कैसे लिखते हैं, ठीक है। लेकिन मैं अभी समझा रहा हूँ आपको कि अगर दोनों ही कंडीशन ट्रू होंगी तभी आपका आउटपुट ट्रू आएगा, मतलब तभी हम कोई एक्शन परफॉर्म करा पाएंगे, वरना नहीं करा पाएंगे। अगर मान लीजिए यहाँ पर बी की वैल्यू दो हो जाती, दो हो जाती तो इस केस में ये वाली कंडीशन क्या होती, गलत हो जाती। पहली कंडीशन ठीक है, बिल्कुल पहली कंडीशन बिल्कुल सही आ रही है, लेकिन दूसरी कंडीशन क्या है, गलत आ रही है। इस केस में क्या होता है, आपका ये आउटपुट जनरेट नहीं करेगा, मतलब जो हम एक्शन परफॉर्म कराना चाहते हैं वो परफॉर्म नहीं होगा क्योंकि दूसरी कंडीशन हमारी गलत है, ठीक है। ये चीज़ दोनों कंडीशन सही होनी चाहिए। अब यहाँ पर आप एक टर्म पढ़ोगे शॉर्ट सर्किट। शॉर्ट सर्किट कब होता है? अगर ऐसी कंडीशन दी है तो शॉर्ट सर्किट नहीं होगा, लेकिन अगर मैं इसको थोड़ा चेंज कर दूं, ठीक है, क्या चेंज परफॉर्म करना चाहता हूँ, मैंने क्या कहा, हम्म, देखिए मैंने ये कहा कि ए जो होना चाहिए वो ग्रेटर देन होना चाहिए फाइव से, एंड एंड यहाँ पर मैंने कोई ऑपरेशन परफॉर्म करवा दिया, जैसे कि मैं चाहता हूँ कि ए डिवाइडेड बाय बी, ठीक है, ए डिवाइडेड बाय बी ये क्या हो जाए, <clears throat> ये क्या हो जाए, लेस देन फाइव हो जाए मान लीजिए। या फिर मैं चाहता हूँ कि हाँ मैं कोई एक्शन परफॉर्म कराना चाहता हूँ यहाँ पर, जैसे कि मैंने क्या करा x is equal to A divided by B, ठीक है, ये करवा दिया मैंने, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या होगा, इस कंडीशन में क्या होगा कि मैं चाह रहा, मैं क्या चाह रहा हूँ, वैसे ऐसे लिखते नहीं है, फिर भी शॉर्ट सर्किट का कॉन्सेप्ट समझाने के लिए मैं ऐसे लिख बता रहा हूँ आपको कि मान लीजिए मैंने पहले एक कंडीशन लिखी, मतलब मैंने कंडीशन चेक कराई, दूसरी मेरी जो कंडीशन है वो क्या है कि मैं यहाँ पर कोई एक्शन परफॉर्म करवा रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए <clears throat> क्या होगा, अगर ये कंडीशन गलत हो गई ना, अगर ये ए की वैल्यू दो है, दो, तो ये कंडीशन हो जाएगी गलत और ये मेरा ये एक्शन है जो परफॉर्म ही नहीं हो पाएगा, ठीक है। वैसे हम नहीं लिखते हैं ऐसे प्रोग्रामिंग में, कभी भी हम ऐसा नहीं लिखते हैं, लेकिन इस सिचुएशन को लॉ, ये शॉर्ट सर्किट को समझाने के लिए मैं ऐसे कह रहा हूँ कि मान लीजिए मैं कंडीशन चेक करवा रहा हूँ, दो कंडीशन मुझे चेक करवानी थी, एक में ए ग्रेटर देन फाइव होना चाहिए था, दूसरे में क्या चाहता हूँ कि एक्स की वैल्यू इक्वल टू होनी चाहिए थी फाइव के।
ठीक है, ये इक्वल मैं करना चाहता था, ये ऑपरेशन मैंने यहाँ करवाना चाहता था। तो अगर ये कंडीशन गलत हो गई तो मैं इस ऑपरेशन को करा ही नहीं पाऊँगा। क्यों? क्योंकि पहले ही फॉल्स मिल गया तो ये दूसरा क्यों चेक करेगा? यहाँ पर देखिए टेबल में देखिए, अगर इसको पहला फॉल्स मिल गया, जहाँ पर भी पहला फॉल्स है वहाँ फॉल्स आ रहा आउटपुट, तो ये क्या ये दूसरी वैल्यू को चेक करेगा? क्या ये वैल्यू डिपेंड कर रही है इस पर? नहीं, पहला फॉल्स आ गया मतलब एक वैल्यू तो पहले ही गलत हो गई, ठीक है, एक वैल्यू तो पहले ही गलत हो गई, तो आपकी कंडीशन पहले ही गलत हो गई, तो दूसरी वैल्यू को चेक करने की जरूरत है नहीं है। अगर चेक ही नहीं करेगा तो परफॉर्म कहाँ से करेगा, तो ये एक्शन परफॉर्म नहीं होगा। तो जब आपका इस तरह की कंडीशन आप लिखते हैं कि यहाँ पर पहले एक कंडीशन चेक हो रही है उसके बाद कोई एक्शन परफॉर्म हो रहा है सेम कंडीशन पे, तो वो नहीं चलता, क्योंकि ये एंड ऑपरेटर से जुड़ा हुआ है। ठीक है, ये चीज़ समझ में आई कि शॉर्ट सर्किट क्या होगा कि जब आपकी एक कंडीशन चेक हो रही है और कंडीशन गलत होगी उसकी वजह से कोई दूसरा ऑपरेशन नहीं हो पा रहा है, तो वो क्या कहलाता है, शॉर्ट सर्किट प्रॉब्लम कहलाता है, और दोनों एंड से जुड़े होने चाहिए। ठीक है, अब लॉजिकल ऑपरेटर और की बात कर लेते हैं। और क्या कहता है, और ये कहता है कि दोनों में से अगर एक भी कंडीशन ट्रू हो गई, आपने दो कंडीशन दी मान लीजिए, और दोनों में से एक भी कंडीशन ट्रू हो गई तो मैं आउटपुट ट्रू दे दूंगा। ठीक है, <clears throat> जैसे कि इसका टेबल, इसका टेबल किस तरह से बनेगा, ये है कंडीशन वन, ये है कंडीशन टू, ये है आपका आउटपुट। पहले पे ट्रू मिला, दूसरे में ट्रू, फॉल्स और ये फॉल्स। ठीक है, तो आप कैसे बनाएंगे, ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स। तो यहाँ पर देखिए ट्रू ट्रू, ये आपका ट्रू देगा, एक ट्रू मिल गया फिर से ट्रू दे देगा, एक ट्रू मिल गया फिर से ट्रू दे देगा, एक फॉल्स मिल गया तो फिर से फॉल्स दे देगा। ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई, ये चीज़ समझ में आ गई। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या होता है कि अगर एक भी ट्रू देते हैं, यहाँ पर दोनों ही ट्रूथ है, ट्रू मिला, एक ट्रूथ है यहाँ पर तो ट्रू मिला, ठीक है, यहाँ पर एक ट्रूथ था तो ट्रू मिला, और यहाँ दोनों फॉल्स है तो फॉल्स मिला। तो ये क्या करेगा और ऑपरेटर क्या करेगा, जब दोनों ही ट्रू होंगे तभी ये क्या करेगा, आउटपुट ट्रू देगा, मतलब दोनों ही ट्रू होंगे कह रहा हूँ, एक भी ट्रू हो जाता है तब भी आउटपुट ट्रू देगा। अब देखिए इसमें भी आपकी एक शॉर्ट सर्किट की प्रॉब्लम आती है। अब इसके शॉर्ट सर्किट की प्रॉब्लम कैसे आती है, मान लीजिए मैंने कंडीशन दी A is greater than five and sorry और, और ऑपरेटर लगा रहा हूँ, और ऑपरेटर लगेगा यहाँ पर, और ए की वैल्यू मैं क्या कर रहा हूँ, ए की वैल्यू मैंने दे दी दस, ठीक है, और यहाँ पर भी मैं क्या कर रहा हूँ, कोई एक्शन परफॉर्म करवा रहा हूँ, कोई एक्शन परफॉर्म करवा रहा हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर जैसे एक्स की value x equal to A divided by B, ये करना था मेरे को, ठीक है। और ये देखिए अब आप बोल सकते हैं कि एंड और और ऑपरेटर के साथ आप ये क्यों करवा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या होता है, कोई भी जो वैल्यू आपकी पॉजिटिव वैल्यू है तो वो ट्रू मानी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ट्रू हो सकती है। मैं ये चेक कराना चाह रहा हूँ कि एक्स की वैल्यू अगर निगेटिव हो गई इन द केस, या फिर नल हो गई या जीरो हो गई, तो उस केस में ये आउटपुट क्या देगा, जीरो, मतलब फॉल्स हो जाएगी ये कंडीशन, ठीक है। <clears throat> अब देखिए अगर मान लीजिए ये वाली कंडीशन आपकी ट्रू हो जाती है, जो कि ट्रू है, तो और के हिसाब से अगर पहला ट्रू हो जाता है तो दूसरा ट्रू हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। देख लीजिए यहाँ टेबल, अगर एक भी ट्रू हो जाता है, मान लीजिए ट्रू है, दूसरा चेक करने की जरूरत है नहीं, क्योंकि ट्रू आएगा, ये ट्रू है, इसको चेक करेगा नहीं करेगा। तो वही चीज़ होती है शॉर्ट सर्किट। शॉर्ट सर्किट में अगर एक कंडीशन ट्रू हो गई तो दूसरी को ये चेक ही नहीं करेगा, चेक ही नहीं करेगा तो परफॉर्म ही नहीं होगा, तो ये एक्शन हमारा परफॉर्म ही नहीं होगा, ठीक है। और एक्स में कभी भी हम ए डिवाइडेड बाई बी नहीं करा पाएंगे, वैसे हम करते नहीं है ऐसा, फिर भी आपको बता रहा हूँ कि अगर शॉर्ट सर्किट का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि शॉर्ट सर्किट होता कैसे, शॉर्ट सर्किट यही होता है कि जब एक कंडीशन आपकी चल जाती है और दूसरी कंडीशन को चेक करने की वो रिक्वायरमेंट ही नहीं समझता, ठीक है। तो एंड के केस में क्या था, एंड केस में पहली कंडीशन होनी चाहिए थी फॉल्स, और, और केस में क्या है, और के केस में होनी चाहिए पहली कंडीशन अगर ट्रू हो गई तो दूसरी कंडीशन को चेक करने की जरूरत ही नहीं है। तो ये क्या करेगा यहाँ पर, यहाँ पर ये आउटपुट ही जनरेट करके नहीं देगा, तो ये हमारा चलेगा ही नहीं, मतलब ये सर्किट उड़ गया, ये किसी काम का नहीं रहा, ठीक है। ये चीज़ समझ में आई, शॉर्ट सर्किट समझ में आ गया, लॉजिकल और मैंने समझा दिया ना, और और दो बार आ गया क्या, तीसरी बार भी और आ गया, ठीक हो गया। तो यहाँ पर आपका और ऑपरेटर हो गए। अब हम क्या करेंगे, इसको कोड में इंप्लीमेंट करेंगे और इसका प्रॉपर सिंटैक्स देखेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर सबसे पहले एक वेरिएबल ले लिया एक्स नेम से, ठीक है, और यहाँ पर कुछ वैल्यू दे दी मैंने 45, इसको वैल्यू दे दी। एक और वेरिएबल ले लेता हूँ मैं लेट वाई, और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ निगेटिव 4 इसको वैल्यू दे रहा हूँ, या फिर निगेटिव एक्स कर देता हूँ मैं इसको। तो यहाँ पर क्या किया मैंने, एक्स की वैल्यू को अब निगेट कर दिया, ठीक है, अपोजिट कर दिया। तो यहाँ पर अगर मैं इसको प्रिंट कराऊंगा, देखिए प्रिंट एल एन, एक्स की वैल्यू को प्रिंट करवा लूँगा और इसके साथ साथ मैं वाई की वैल्यू को भी प्रिंट करवा लूँगा। तो यहाँ पर सिर्फ निगेटिव लगाने से क्या हो जाएगा, जो एक्स की वैल्यू थी वो निगेटिव हो जाएगी, मतलब वाई में जो निगेटिव वैल्यू सेव होगी, ठीक है, आपकी वाई की, वाई एक्स माइनस फोर्टी फाइव हो जाएगा। इसको रन कर लेंगे, काफ़ी सिंपल चीज़ है ये। 45 और माइनस फोर्टी फाइव आ गया। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, आपका एक्सप्लेनेशन मार्क यूज़ करूँगा जो कि नॉट के लिए यूज़ किया जाता है, जो रिवर्स करता है, ठीक है। तो एक और वेरिएबल लेंगे लेट जी, मैंने एक वेरिएबल ले लिया, ठीक है, जो कि क्या लेगा, ट्रू वैल्यू लेगा। अब मैं इसको भी यहाँ पर प्रिंट करवा लेता हूँ, तो यहाँ से कॉपी कर लूँगा, यहाँ से इसको कर दूंगा इधर पेस्ट, यहाँ पर एक्सक्लेमेशन मार्क का यूज़ करता हूँ, तो यहाँ पर देखिए ट्रू की वैल्यू फॉल्स मुझे आउटपुट में दिखाएगा ये, ठीक है। इसने क्या कहता है, ट्रू की वैल्यू को फॉल्स करता है। तो ये कुछ यूनरी ऑपरेटर है आपके, ठीक है, और, और भी और यूनरी ऑपरेटर हैं, ठीक है, जैसे डी रेफरेंसिंग या रेफरेंस वाले ऑपरेटर हो गया, उनकी बात हम बाद में करेंगे जब उनका यूज़ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब मैं इन्हीं वेरिएबल को लूँगा, एक्स और वाई को लूँगा, इनमें क्या करूँगा, कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन कराऊंगा, जैसे कि यहीं पर मैं क्या करना चाहता हूँ, एक्स प्लस वाई कराना चाहता हूँ आउटपुट में एक्स प्लस वाई, ठीक है। तो यहाँ वैल्यू की जगह कर लेता हूँ सम, ठीक है, इन दोनों को ऐड करा दिया मैंने, इसको मैं रन करता हूँ, यहाँ पर देखिए जीरो आ गया, ठीक है, पॉजिटिव का और निगेटिव प्लस हुआ तो यहाँ पर जीरो आ गया, ठीक हो गया, ये चीज़ समझ गए। तो सिंपल ऑपरेशन है, ऑपरेशन प्लस माइनस वाले। अब कुछ ऑपरेशन और करा लेते हैं।
मैंने पी एक वेरिएबल ले लिया यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर मैं कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन कराऊंगा, जैसे कि आपका जो x होगा, x मल्टीप्लाई बाय y, ठीक है, और फिर हम यहाँ पर फिर से मल्टीप्लाई लगाएंगे, मल्टीप्लाई और पैरेंथेसिस लगाएंगे। पैरेंथेसिस में क्या करूँगा मैं, यहाँ पर जो x है उसको क्या करूँगा, उसको डिवाइड कर दूंगा या फिर उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए उसको मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, ठीक है, फिर उसमें प्लस कर देंगे आपका फोर और फिर हम डिवाइड कर देंगे टू से, ठीक है। इस तरीके से ऑपरेशन करवा रहा हूँ। अब आपको क्या करना है, इसको कैलकुलेट करना है, इसका आंसर मुझे बताना है, ठीक है, या फिर कमेंट में बता सकते हैं। तो यहाँ पर पी को यूज़ किया तो यहाँ पर पी को भी प्रिंट करवा लेंगे, पी को प्रिंट करवा लिया, यहाँ पर पी लिख लेते हैं। तो हो क्या रहा है एक्चुअली में, एक्स वाई से मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। सबसे पहले क्या होगा, पैरेंथेसिस सॉल्व होगा। पैरेंथेसिस में भी सबसे पहले क्या होगा, एक्स मल्टीप्लाई बाई टू होगा, फिर y four divided by two होगा। अब यहाँ पर आप कह सकते हैं कि सर फोर टू से डिवाइड हो रहा है तो यहाँ पर तो डेसिमल वैल्यू आनी चाहिए, या फिर मैं डेसिमल में वैल्यू लाने के लिए फाइव ले आता हूँ, फाइव डिवाइडेड बाई टू। तो यहाँ पर ये जो है फ्लोटिंग टाइप में नहीं आ गया, टू पॉइंट फाइव आना चाहिए आंसर, जबकि यहाँ पर आई थर्टी टू फिर भी यहाँ पर आई थर्टी टू ही दिखा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? यहाँ पर ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि देखिए जब आप ऑपरेशन करते हैं, ठीक है, और उसमें जितने भी जितने भी वेरिएबल यूज़ हुए हैं, अगर वो एक ही टाइप के हैं, जैसे कि आई थर्टी टू टाइप के ही हैं, ठीक है, तो उनको हम परफॉर्म करवाएंगे। और उसमें अगर मैं डिवाइड करता हूँ, डिवाइड करके फ्लोटिंग पॉइंट में नंबर आता है, डेसिमल वैल्यू में नंबर आता है, तो वो क्या करेगा, उसको टू जीरो के पास लेके आएगा। टू जीरो के पास लेने का मतलब क्या है, देखिए तो यहाँ पर देखिए फाइव डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो ये क्या करेगा, इसको जीरो के करीब लेके आएगा, मतलब टू बना देगा इसको। इसको कितना बना देगा, टू बना देगा। अगर टू पॉइंट फोर वैल्यू आती है, इसको भी ये क्या करता, टू ही बना देगा, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर डेसिमल वैल्यू नहीं आएगी, इसकी चिंता मत कीजिए आप, ठीक है। सिर्फ क्या, किस कैसी वैल्यू आएगी, नॉर्मल वैल्यू यहाँ पर आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये डिवाइड हो जाएगा और फिर दोनों प्लस हो जाएंगे और फिर आपका बाहर का ऑपरेशन लगेगा। अब देखिए कुछ लोग क्या करते हैं यहाँ पे, अगर यहाँ पर आपने नहीं लगाया, ठीक है, ये समझते हैं, जैसे हम मैथ में लिखते हैं फोर का ब्रैकेट लगाते हैं तो हम ऑटोमेटिकली मल्टीप्लाई समझ लेते हैं। यहाँ पर रस्ट उसको नहीं समझेगा, मल्टीप्लाई आपको बताना पड़ेगा स्पेसिफिकली कि यहाँ पर ये मल्टीप्लाई है। देखिए ऐसे मैंने हटाया, यहाँ पर से रेड लाइट और येलो लाइट दिखने लग गई, मतलब यहाँ पर कोई गलती हो रखी है। तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, एक एस्ट्रिक लगा देंगे, मतलब यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन हम लोग लगा देंगे, ठीक है। और फिर मैं इसको रन करूंगा और फिर मैं इसकी वैल्यू को यहाँ पर रिटर्न करवा रहा हूँ। तो क्या वैल्यू आ रही है, minus eight three six three hundred, ठीक है। इस तरह से कुछ वैल्यू हमारी मेरे को देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये कुछ ऑपरेशन लगाए मैंने, ठीक है। डिवाइड के केस में आप हमेशा ये समझ जाएंगे कि अगर बाकी वेरिएबल के साथ अगर डिवाइड यूज़ हो रहा है तो वो नॉर्मल वैल्यू देगा आपकी, ठीक है। अगर आप फ्लोटिंग पॉइंट में नंबर वैल्यू देना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, तो आपको यहाँ बताना पड़ेगा कि जो रिटर्न होके आएगी वैल्यू वो फ्लोटिंग टाइप में आएगी, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ लिखता हूँ एफ सिक्सटी फोर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पूरा एक्सप्रेशन जो है आपका वो क्या हो गया, यहाँ पर गलत हो गया, ठीक है। एक्सप्रेशन क्यों गलत हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो अलग अलग टाइप के डाटा हैं, जैसे आई थर्टी टू लिया है मैंने, ठीक है, वो मैंने यहाँ पर गलत ले लिया, ठीक है। यहाँ पर क्या लेना था मेरे को, सारे एफ सिक्सटी फोर टाइप के लेने थे, और यहाँ पर डिवाइड भी जो होगा वो भी फ्लोटिंग पॉइंट से होगा। जैसे कि यहाँ पर डिवाइड होने वाला नंबर, डिवाइड करने वाला नंबर, दोनों में से एक जो होना चाहिए वो फ्लोटिंग पॉइंट में होना चाहिए। देखिए यहाँ पर एरे दिखा रहा है B can not be divide integer by float. अब इंटीजर को फ्लोट से डिवाइड नहीं कर सकता, तो यहाँ पर 5.0 इस तरह से लिखा मैंने, ठीक है। अब यहाँ प्लस नहीं हो सकता, देखिए प्लस क्यों नहीं हो सकता, can not add a float of integer, float को इंटीजर से प्लस नहीं कर सकता। तो यहाँ पर भी इसको अगर कन्वर्ट कर दूं मैं 2.0 में, अब देखिए ये क्या कह रहा है कि x को आपका मल्टीप्लाई नहीं कर सकता, क्योंकि x हमारा क्या है, इंटीजर टाइप का है। तो इसका आपका ध्यान देना पड़ेगा। अगर ओवरऑल रिजल्ट आप ऐसा चाह रहे हैं जहां पर आप एक फ्लोट नंबर से डिवाइड करवा रहे हैं या फिर आउटपुट में फ्लोट आना चाहिए, तो आपको हर किसी को फ्लोट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। इसको हम ऐसे ही रहने देते हैं, इसको हटा देते हैं यहाँ से, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। हमारे अब ऑपरेशन जो होते हैं इसी तरह से होते हैं। और डिवाइड में देखिए, डिवाइड में कोई भी जो वैल्यू आएगी, ठीक है, डिवाइड में कोई भी वैल्यू अगर आप डिवाइड कर रहे हैं कोई भी नंबर, जैसे फाइव डिवाइडेड बाई टू किया मैंने, ठीक है, तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगी अगर आप फ्लोटिंग पॉइंट में भी करते हैं, ठीक है, अगर फ्लोटिंग पॉइंट में करते हैं, जैसे फाइव डिवाइडेड बाई टू था, ठीक है, तो एक्यूरेट आंसर देगा टू पॉइंट फाइव। अगर आप फ्लोटिंग पॉइंट में नहीं करते तो क्या करेगा, टेन टू जीरो, मतलब जीरो की तरफ आने की कोशिश करेगा। अगर सिक्स डिवाइडेड बाई आपने फोर कर दिया तो इसका जो आंसर आएगा वो किसकी तरफ आएगा, जीरो की तरफ आएगा। नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करूँ तो ये जीरो की तरफ आएगा। अगर निगेटिव में भी होगी वैल्यू तब भी ये जीरो की तरफ आएगी वैल्यू, ठीक है। जैसे मान लीजिए डेसिमल में आ रहा है आपका निगेटिव वन पॉइंट सिक्स, तो जीरो इस तरफ है, तो यहाँ पर ये वन देगा, निगेटिव का वन देगा आउटपुट। अब ये आ रहा मान लीजिए थ्री पॉइंट सिक्स टू, तो यहाँ पर ये क्या देगा, जीरो की तरफ का मतलब इधर को देगा। नंबर लाइन में थ्री पॉइंट सिक्स टू इधर को रिप्रेजेंट होगा और इससे पहले थ्री रिप्रेजेंट होगा, तो यहाँ पर थ्री आएगा आउटपुट, ठीक है। ये चीज़ समझ लीजिए। और देखिए मॉड्यूलस में भी एक चीज़ यहाँ पर होती है खास, अगर मैं यहाँ पर कोई वेरिएबल ले लेता हूँ या फिर मान लीजिए ऐसा करते हैं, लेट आपका पी कर लेते हैं, पी कर लिया, पी, और ये हमारा वैल्यू दे रहा है टू, टू टाइप टू है इसमें वैल्यू। और मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मॉडुलस निकाल रहा हूँ। किसका मॉडुलस, यहाँ पर एक्स मॉडुलस टू निकाल रहा हूँ। मॉडुलस के लिए मॉड का साइन लगेगा और यहाँ पर टू लिख दिया मैंने सिंपली, ठीक है। और यहाँ पर पी को तो यूज़ ही नहीं किया मैंने, आज मॉडुलस पी से कर लेते चलिए, ठीक है। और यहाँ पे इसको रन कर रहा हूँ मैं, ठीक है। रन करूँगा तो मुझे यहाँ पर वन मॉड में मिला, ठीक है, जो कि आएगा आपका, सिंपल है, ठीक है। अगर मैं x की जगह y यूज़ कर लेता हूँ जो कि नेगेटिव की वैल्यू है, ठीक है, इसमें अगर मैं रन करता हूँ तो यहाँ पर माइनस का नेगेटिव वन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो मॉड्यूलस की वैल्यू आती है वो वन नहीं आती है, निगेटिव वन में आती है। बाकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में वन आती है बहुत ज़्यादा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, लेकिन रस्ट में क्या होता है वो निगेटिव वैल्यू को प्रिजर्व कर रखता है, ठीक है, क्योंकि जो साइन की वैल्यू होती है वो इसमें प्रिजर्व रहती है, इसकी वजह से यहाँ पर निगेटिव में वैल्यू आती है, निगेटिव का वन आता है, ठीक हो गया।
ये चीज़ समझ गए। तो ऑपरेटर्स की बात हो गई, यूनरी ऑपरेटर की बात हो गई, बाइनरी ऑपरेटर की बात हो चुकी है, ठीक है। अब ज़्यादा बोर नहीं करूँगा इसमें। अब थोड़ा लॉजिकल ऑपरेटर के हम लोग आते हैं, ठीक है। देखिए लॉजिकल ऑपरेटर के लिए मुझे बाइनरी में चीज़ें चाहिए होंगी। सबसे पहले मैंने लेट लिया एक नंबर ए बी, ठीक है, और ये हमारा किस टाइप का, बाइनरी टाइप का है। तो यहाँ पर लिखूंगा सबसे पहले ज़ीरो ज़ीरो, हमें बताना पड़ेगा ये बाइनरी टाइप का है, zero B zero one one zero zero one, ठीक है। ये मैंने एक बाइनरी नंबर लिया, ठीक है। लेट किया एक और नंबर यहाँ पर बी सी नंबर एक लिया मैंने, ठीक है। ये भी बाइनरी टाइप का है, तो यहाँ पर जीरो बी लिखूंगा और zero one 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 zero, इस तरीके से मैंने इसको लिखा। दोनों नंबर हैं। अब इसमें क्या करता हूँ मैं, Bitwise एंड और XOR ऑपरेटर लगाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपली प्रिंट करवा लेते हैं इसे, प्रिंट एल एन। तो यहाँ पर देखिए ए बी, ठीक है, और एंड ऑपरेटर के लिए डबल एंड लगेगा और यहाँ पर बी सी, Bitwise ऑपरेटर में एक एंड लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये आ गया, ठीक है। इसको मुझे प्रिंट आउट करवाना है, ठीक है, प्रिंट करवाना है। तो कैसे कराऊंगा देखिए, अब अगर मैं इसको प्रिंट करवाता हूँ और यहाँ पर सेव करा के रन करा देता हूँ, तो अब आउटपुट देखेंगे, आउटपुट फोर आया। आउटपुट फोर कैसे आ गया, क्योंकि यहाँ पर मैंने ये नहीं बताया कि किस टाइप का कन्वर्जन करना है, किस टाइप का आउटपुट दिखाना है। तो ये क्या करेगा, Bitwise एंड तो करेगा, Bitwise एंड करेगा ऑपरेशन, लेकिन जो उसकी डिजिटल वैल्यू, डिजिट वैल्यू होगी, ठीक है, डेसिमल टेन में वैल्यू होगी, वो वैल्यू रिप्रेजेंट करके दे देगा। जैसे अगर मैं इसको ऑपरेशन को यहाँ पर करवाऊँ, ठीक है, तो यहाँ देखिए मैंने क्या लिखा, zero one zero one zero one, और दूसरा नंबर क्या था आपका, आपका one zero one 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 zero, इस तरीके से। तो यहाँ पर Bitwise एंड में क्या होता है, दोनों में से दोनों ही वन होने चाहिए। तो यहाँ पर कितना आएगा, जीरो, यहाँ कितना आएगा जीरो, यहाँ कितना जाएगा वन, यहाँ कितना आएगा जीरो, यहाँ कितना आएगा जीरो जीरो, जो कितना हो गया टू के और जीरो, टू के और वन, टू के और टू, मतलब फोर वैल्यू, ठीक है, फोर वैल्यू आ गई, ठीक हो गया। अब देखिए फोर वैल्यू यहाँ पर रिटर्न होके आ गई, फोर वैल्यू यहाँ पर आ गई। अब मैं चाहता हूँ कि बाइनरी में हमारा आउटपुट आए। बाइनरी में आउटपुट आने के लिए क्या लूँगा, मैं लगाऊंगा कोलन और यहाँ पर लिखूंगा बी, ठीक है, स्मॉल बी लिखेंगे बाइनरी में बताने के लिए, ठीक है। तो इसको रन करूंगा दोबारा से, तो अब जो आउटपुट अगर आप देखें तो आउटपुट आएगा वन जीरो जीरो, जो कि हमारा आंसर आ रहा था, ठीक हो गया। अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा ऑपरेशन और चेंज करता हूँ, यहाँ पर एक और जीरो लगाता हूँ, अच्छा यहाँ पर सेमीकोलन मिक्स हो गया, सेव करके रन कराते हैं दोबारा से। तो यहाँ पर देखिए one zero one zero one zero zero ये आपका आउटपुट आ रहा है, ठीक है। ये एंड ऑपरेटर था, इसमें डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटर लगा लेंगे, कॉपी कर लेंगे, इसको पेस्ट कर लेते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर आप और ऑपरेटर लगाएंगे तो यहाँ पर पाइप सिंबल लगाएंगे, पाइप सिंबल आपके एंटर के ऊपर होता है पाइप सिंबल, ठीक है, सेमीकोलन, और यहाँ पर भी इधर भी, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया वन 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 जीरो वन, ठीक है। और अगर मुझे XOR चाहिए, XOR चाहिए तो XOR के लिए क्या करूँगा, यहाँ पर मैं यहाँ पर पावर सिंबल आपका जो लगता है सिक्स, सिक्स के ऊपर मिल जाएगा, शिफ्ट सिक्स के साथ लगाएंगे तो हो जाएगा। उसको रन करूंगा तो ये वाला आउटपुट मिलेगा, ठीक हो गया। इस तरीके से ये काम करेगा। और अगर मुझे निगेट चाहिए, वैल्यू निगेटिव चाहिए, मतलब मैं इसका अपोजिट चाहता हूँ सारी वैल्यू, तो ए बी के आगे मैं क्या करूँगा, आपका एक्सक्लेमेशन मार्क का यूज़ कर लूँगा। तो ये क्या करेगा, वन को जीरो, जीरो को वन में कन्वर्ट कर देगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इस तरह से आउटपुट कैसे आ गया, तो यहाँ पर सिंपली देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है आपका one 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 zero zero. तो लास्ट का अगर बिट देखें तो हमारा आउटपुट क्या था, ए बी क्या था हमारा zero one zero one zero one. तो ये वन का बन गया जीरो, जीरो का बन गया वन, वन का बन गया जीरो, जीरो का बन गया वन, वन का बन गया जीरो, जीरो का बन गया वन, ठीक है, इस तरह से। तो अगर आप देखें zero one zero one zero one, यहाँ तक हमारी वैल्यू, उसके बाद हमें सारे वन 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 दिख रहे हैं। क्यों दिख रहे हैं? क्योंकि देखिए हमने थर्टी टू बिट को यहाँ पर यूज़ किया है, आई थर्टी टू ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, थर्टी टू बिट इसके आगे और होंगे, ठीक है। जब पॉजिटिव नंबर था तब तो ये जीरो जीरो था, ठीक है, तो इसके आगे से जीरो जीरो हो, वो रिप्रेजेंट हो या नहीं हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जब ये वन बन जाएंगे, क्योंकि निगेट कर रहे हैं सबको, तो जीरो बन जाएंगे, one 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 one, इस तरीके से ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ समझ गए कि वन वन आगे से क्यों आया, वन वन इसलिए आया कि वहाँ पर जीरो थे पहले, जो अब रिवर्स हो चुके हैं, वन बन चुके हैं, ठीक है। तो Bitwise AND ऑपरेटर समझ गए हम लोग। अब हम लोग समझ लेते हैं लॉजिकल ऑपरेटर्स। अब हम समझ लेंगे आपका एंड ऑपरेटर को, ठीक है। एंड ऑपरेटर किस तरह से काम करता है। तो देखिए सबसे पहले मैंने लिया लेट एक्स, एक वेरिएबल लिया, पांच वैल्यू इसमें ले ली, अभी छः वैल्यू मैंने इसमें ले ली। एक और वैल्यू लेते हैं वाई, जो कि इक्वल टू है आपके टेन के, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसकी कंडीशन लगा रहा हूँ, इसमें दो कंडीशन दूंगा, अगर दोनों कंडीशन ट्रू होती हैं तभी मैं कोई स्पेसिफिक टास्क करवाऊंगा, वरना नहीं करवाऊंगा। तो मैंने लिखा कि एक्स क्या होना चाहिए आपका, ग्रेटर देन होना चाहिए आपके, ग्रेटर देन होना चाहिए टू से, और उसके साथ ही साथ क्या होना चाहिए आपको, जो वाई होना चाहिए वो लेस देन होना चाहिए ट्वेंटी से, ठीक है। तो इस केस में हमारी दोनों ही कंडीशन ट्रू हो रही है, तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली प्रिंट करवा देंगे। प्रिंट क्या करवाऊंगा मैं, हेलो प्रिंट करवाऊंगा, ठीक है। ये मैंने सिंपली प्रिंट करवाया, इसको मैं करवा देता हूँ रन। रन करवाएंगे तो हेलो मेरा प्रिंट होके आएगा। लेकिन अगर कंडीशन चेंज हो जाए, कंडीशन यहाँ पर एक गलत हो जाए, वाई वाली गलत हो जाए, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में जैसे मैंने आपको बताया कुछ भी आउटपुट प्रिंट होके नहीं आएगा, क्योंकि दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए एंड के केस में, तभी चलता है। मान लीजिए पहली वाली जो वाई वाली कंडीशन है वो तो ट्रू है, लेकिन आपकी जो एक्स वाली कंडीशन है वो फॉल्स हो जाती है। उस केस में देखिए क्या होगा, उस केस में अगर मैं इसको रन करूंगा तो तब भी आउटपुट नहीं आएगा, आपकी दोनों ही कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। ये था एंड का ऑपरेटर, ये तो एंड ऑपरेटर था। अब हम समझ लेते हैं कि और ऑपरेटर क्या होता है, ठीक है। इसमें अगर दोनों में से एक भी कंडीशन ट्रू हो जाती है तब भी आउटपुट दे देगा। तो यहाँ पर देखिए हेलो, यहाँ पर लिखते हैं हेलो, तो यहाँ पर देखिए इसको रन करता हूँ मैं। पहली बारी में देखिए यहाँ पर मैंने एक्स वाई एक्स दोबारा दोबारा लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर इसको मैं म्यूट कमेंट कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए कोई भी आउटपुट नहीं आया जनरेट होके, और यहाँ पर इसलिए नहीं आया क्योंकि मैंने यहाँ पर एंड ऑपरेटर लगाया है। इस यही होता है देखिए नुकसान की जब आप कॉपी करते हैं।
तो यहाँ पर चला है hello friends, hello friends welcome to CS Geeks आ गया। क्यों? क्योंकि पहली कंडीशन फॉल्स तो हो गई, पहली कंडीशन फॉल्स हो गई, लेकिन दूसरी कंडीशन अभी भी ट्रू है, वो लेस देन ट्वेंटी है। अगर दोनों ही कंडीशन आपकी फॉल्स हो जाती है तभी आउटपुट नहीं चलेगा, ठीक है। दोनों ही कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी तभी आउटपुट नहीं चलेगा। यहाँ पर आउटपुट नहीं चला। अगर पहली कंडीशन ट्रू हो जाती है, दूसरी कंडीशन इस केस में फॉल्स है, तो क्या होगा, तब भी आउटपुट हमारा निकल के आएगा, आउटपुट निकल के आ रहा है, ठीक है। तो आप समझ गए कि और ऑपरेटर में क्या होता है, दोनों ही कंडीशन क्या होनी चाहिए आपकी, आपकी दोनों में से अगर एक भी कंडीशन ट्रू हो जाती है तो आउटपुट आ जाएगा, ठीक है। अगर दोनों कंडीशन फॉल्स होती है तब आउटपुट नहीं आएगा, बाकी सब जगह आउटपुट आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक हम लोग क्या करते हैं, सिंपली शॉर्ट सर्किट का प्रोग्राम बना लेते हैं, ठीक है। उसमें हम लोग ये पता कर लेंगे कि शॉर्ट सर्किट से होता क्या है। देखिए मान लीजिए एक्स और वाई रखता हूँ वेरिएबल, ठीक हो गया। मैंने सबसे पहले क्या करूँगा, इफ यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ if y is less than hundred या फिर ट्वेंटी, या फिर ट्वेंटी नहीं करते हैं, यहाँ पर वैल्यू चेंज कर लेते हैं, यहाँ पर टेन करते हैं और यहाँ पर लेस देन वैल्यू ट्वेंटी चेक करा रहा हूँ मैं, अगर चेक होती है ठीक है। और, और साथ में क्या करा रहा हूँ मैं, एक फंक्शन को कॉल करा रहा हूँ और वो फंक्शन क्या कर रहा है, दो काम कर रहा है। एक वो किसी भी स्पेसिफिक वैल्यू, हम एक वेरिएबल लेंगे जिसको वो चेंज करेगा, उसकी वैल्यू को चेंज करेगा या फिर इसमें नई वैल्यू को सेव कराएगा, और उसके साथ साथ मुझे ग्रेटर वैल्यू भी देगा कि दोनों में से कौन ग्रेटर है, ठीक है, एक्स ग्रेटर है या वाई ग्रेटर है, ठीक है, या फिर दोनों का कॉम्बिनेशन फाइव से ग्रेटर है या नहीं, या फिर दोनों का एडिशन फाइव से मल्टी बड़ा आता है या फिफ्टीन से बड़ा आता है, किसी भी तरह का ऑपरेशन मैं करा सकता हूँ, ठीक है। माइंड पे डिपेंड करेगा किस तरह का आता है, ठीक है। इस ग्रेटर मैंने एक यहाँ पर क्या करना, मेथड बना दिया, सॉरी फंक्शन बना दिया, ग्रेटर, इस ग्रेटर फंक्शन, फंक्शन बनाया मैंने। यहाँ पर मैंने एक्स की वैल्यू पास करी और मैंने वाई की वैल्यू इसमें पास करी, ठीक है। अब ये फंक्शन क्या करेगा, सिंपली अगर ये दोनों कंडीशन ट्रू हो जाती हैं तो ये करेगा सिंपल, हम लोग क्या करेंगे, प्रिंट करवा देंगे एक कमांड, हाँ, इन इन द फंक्शन, या फिर लिखते हैं हेलो, लिख देते हैं हेलो, हेलो आउटपुट लिखा देते हैं सिंपल। अगर ये चलेगा तो यहाँ पर हेलो आ जाएगा, वरना नहीं आएगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, जो इस ग्रेट मैंने फंक्शन बनाया है उसको बना लेता हूँ, is underscore great, F N is underscore great is greater, ठीक है। अगर एक्स और वाई की वैल्यू लें तो बताना पड़ेगा एक्स किस टाइप का है, आई थर्टी टू टाइप का है, और दूसरा वाई किस टाइप का है, वाई आई थर्टी टू टाइप का है, ठीक है। ये रिटर्न किस टाइप की वैल्यू कर रहे हैं ये बताना पड़ेगा, ये बूलियन टाइप की वैल्यू रिटर्न कर रहे हैं, ट्रू या फॉल्स रिटर्न करेंगे क्योंकि वहाँ पर ट्रू और फॉल्स ही चाहिए, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर रिटर्न करवाया मैंने। अब मैं यहाँ पर क्या करवा रहा हूँ, सिंपली देखिए सबसे पहले मैंने एक वेरिएबल ले लिया लेट ए नेम से, एक वेरिएबल ले लिया जो कि क्या कर रहा है, x की वैल्यू को या फिर x प्लस वाई की वैल्यू को मल्टीप्लाई कर रहा है। X की वैल्यू को टू से मल्टीप्लाई कर लीजिए, मान लीजिए सिंपल एक ऑपरेशन करवाया है मैंने, ठीक है, क्योंकि मुझे ए की वैल्यू ये बाद में चाहिए थी। मैं एक से दो तीर, एक तीर से दो निशाने करवाना चाहता हूँ। एक्चुअली मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर ए की वैल्यू में एक्स मल्टीप्लाई टू भी करवा लूँगा, फिर ए को यूज़ भी कर लूँगा अपने अकॉर्डिंग, और यहाँ पर मैं चेक भी करा दूंगा कि कौन ग्रेटर है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो सिंपली हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर करेंगे प्रिंट एल एन, यहाँ पर एक कंडीशन लिखवा लेता हूँ ताकि आपको पता चले कि इसके अंदर आ चुका है कोड, ठीक है, इज ग्रेटर, ठीक है, ये इसके अंदर आ गया। और हम लोग क्या करेंगे, सिंपली ये चेक करा लेंगे कि अगर मैं y को डिवाइड करवाता हूँ आपको x से, तो ये ग्रेटर देन इक्वल टू टेन आ रहा है, नहीं आ रहा है, ठीक है। अगर ऐसा होता है तो ये क्या करेगा, आपकी जो रिटर्न वैल्यू कर देगा, ये आपकी ट्रू वैल्यू रिटर्न कर देगा। अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई तो ये क्या करेगा, रिटर्न कर देगा ट्रू वैल्यू। अगर आपकी ये कंडीशन फॉल्स हो गई तो ये क्या करेगा, आपके फॉल्स वैल्यू को रिटर्न कर देगा, ठीक है। और यहाँ पर मैंने एक का यूज़ नहीं किया है, जो कर लेते हैं ग्रेटर, और यहाँ पर प्रिंट करवा लेते हैं एक ही वैल्यू को, ताकि ये वार्निंग थोड़ा छुटकारा मिल जाए इससे, ठीक है। ए हमने यूज़ कर लिया और यहाँ पर इसको यहाँ पर क्या करा हमने, डिवाइड करके चेक करवा लिया, ठीक है। ऐसा केस बनता नहीं है, ठीक है, बहुत कम होते हैं ऐसे केसेस, मैंने अभी तक तो नहीं देखे हैं ऐसे केसेस, लेकिन ये कॉन्सेप्ट पूछा जाता है तो इसलिए आपको मैं यहाँ पर करवा के दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इस ग्रेटर यहाँ पर कॉल होगा नहीं होगा, ये चलेगा नहीं चलेगा देखते हैं। पहली वैल्यू देखिए, y की वैल्यू क्या है, टेन है, और यहाँ पर एंड का ऑपरेशन लगाया। एंड का ऑपरेशन लगाने से मतलब दोनों वैल्यू ट्रू होनी चाहिए। पहली वैल्यू फॉल्स मिल जाएगी तो क्या दूसरी वैल्यू को चेक करेगा, चेक ही नहीं करेगा तो इसको कॉल ही नहीं करेगा, कॉल ही नहीं करेगा तो ये हमारा ना प्रिंट होके आएगा, ना ये ए से मल्टीप्लाई होगा कुछ, और ना ये वैल्यू रिटर्न करेगा। तो यहाँ पर इसको मैं रन करके देखता हूँ, is greater than ten, is greater than ten, ये कैसे चल गया ना, पहली कंडीशन सही हो रही है क्या? हाँ, पहली कंडीशन ट्रू हो रही है, ओके ओके। तो यहाँ पर हंड्रेड कर लेंगे वैल्यू, पहली कंडीशन को फॉल्स कराते तभी तो शॉर्ट सर्किट की प्रॉब्लम समझ में आएगी। तो देखिए कोई भी वैल्यू, कोई भी आउटपुट जनरेट होके नहीं आया। क्यों, क्यों नहीं आया आउटपुट जनरेट होके? पहली बात तो देखिए पहली कंडीशन फॉल्स हुई तो इसने दूसरी कंडीशन को चलाना ही वो नहीं समझा, ठीक है, इंपॉर्टेंट नहीं समझी उसकी, क्योंकि ये रिसोर्सेज क्यों बर्बाद करेगा अपने। तो यहाँ पर इस केस में हमारा इस ग्रेटर लिखा हुए नहीं आया, जबकि इससे पहले केस में क्या हो रहा था, जब टेन वैल्यू थी तो पहली कंडीशन ट्रू हो रही थी और दूसरी कंडीशन भी चल रही थी, दूसरी कंडीशन चल रही थी तो हेलो भी प्रिंट होके आ रहा था, ठीक है, और ये भी प्रिंट होके आएगा। अब हेलो प्रिंट होके आ रहा था नहीं आ रहा था वो भी देख लेंगे, नहीं आ क्या हो, होके आ रहा है हेलो प्रिंट, क्योंकि ये जो वैल्यू रिटर्न कर रहा होगा ये फॉल्स रिटर्न कर रहा होगा, ये ग्रेटर देन टेन नहीं है, ये लेस देन टेन है। अब करेगा देखिए, क्योंकि डिवाइड क्या हो रहा है, टेन फाइव से डिवाइड हो रहा है तो टू आएगा आंसर, तो जो कि लेस देन टू है ट्रू हो जाएगा। तो ट्रू के केस में दोनों कंडीशन ट्रू हो जाएंगी, ये वाली और ये वाली, ठीक है, ये वाली और ये वाली दोनों कंडीशन ट्रू हो जाएंगी इस केस में, तो हेलो प्रिंट होके आ जाएगा, ठीक है, समझिए आप। तो ये शॉर्ट सर्किट की प्रॉब्लम होती है।
शॉर्ट सर्किट में क्या होता है, पहली कंडीशन फॉल्स हो गई अगर एंड के केस में तो दूसरी कंडीशन को चेक ही नहीं करेगा। और और के केस में क्या हो जाएगा, और लगा दे रहा हूँ सिर्फ यहाँ पर, और पहली कंडीशन को मैं ट्रू करवा दे रहा हूँ, लेस देन ट्वेंटी ट्रू है, अभी दूसरी कंडीशन चलेगी ही नहीं, और प्रिंट हेलो होके आएगा। तो यहाँ पर देखिए सिर्फ हेलो प्रिंट होके आया, क्यों? क्योंकि जैसे ही इसको मिला पहली कंडीशन ट्रू, तो यहाँ पर और कंडीशन में एक ही ट्रू चाहिए, तो इसने आउटपुट सीधे प्रिंट कर दिया, इस ग्रेटर चलाया ही नहीं, तो ये ऑपरेशन हमारा चला ही नहीं, जिससे हमारी एक ही वैल्यू कोई आई ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये समझना पड़ेगा कि शॉर्ट सर्किट में आप कभी भी ऐसे लॉजिक मत देखिएगा जिस तरह से मैंने लिखा है, ठीक है। ये मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए लिखा है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.